Corona virus को लेकर अभी तक चीन के लिए दुनिया के दिल में जो दर्द था, वही दर्द एक रिपोर्ट के सामने आने के बाद शक पैदा करने लगा है। ये शक इसलिए क्योंकि इस रिपोर्ट में जिक्र है उस बात का जो अगर सच साबित हुई तो चीन घिर सकता है। ये शक कोरोना वायरस के ओरिजिन यानी जन्म को लेकर है। अब तक कहा जा रहा था कि ये वायरस वुहान के फिश मार्केट से फैला है, लेकिन अब खबर आ रही है कि ये वायरस चीन की ही लैब में तैयार जैविक हथियार भी हो सकता है। इस थ्योरी पर भी चर्चा हो रही है कि वायरस चीन के फूड मार्केट से नहीं फैला, बल्कि चीन की सरकारी लैब जो कि वुहान में है, जहां चीन जैविक हथियारों को लेकर रिसर्च कर रहा है, वहां से फैला है। ये बातें की जा रही है कि रिसर्च के दौरान ही ये वायरस फैलाया गया है। पिछले दिनों भारतीय शोधकर्ताओं की एक रिपोर्ट में भी ये कहा गया था कि संभव है कि कोरोना वायरस को जानबूझकर पैदा किया गया हो। रिपोर्ट में इस वायरस को चीन का जैविक हथियार होने की आशंका जताई गई थी। हालांकि इसका कोई बुनियादी आधार नहीं था। वुहान के जिस फूड मार्केट से वायरस फैलने की बात कही जा रही है, उससे ही कुछ दूरी पर ये लैब है। इस वायरस के फैलने के बाद चीन के बाद अब इटली को इस वायरस ने पूरी तरह से झकझोर दिया है। इटली में लोग अपनों के अंतिम संस्कार में भी शामिल नहीं हो पा रहे हैं। स्थिति दिन पर दिन भयानक हो रही है। भारत में भी अब तक एक हज़ार एक सौ निन्यानवे कंफर्म केसेस हैं और उनतीस लोगों की मौत हो चुकी है। अमेरिकी सांसद टॉम कॉटन ने भी कोरोना को लेकर चीन के बारे में कहा था कि ये वायरस इंसानों का तैयार किया गया कोई बायोलॉजिकल वेपन है, जिसे चीन की कम्युनिस्ट सरकार चुपके से लैब में तैयार कर रही थी, जो बाहर आ गया। टॉम ने यह भी कहा कि चीन सबूत दे कि ये वायरस उसकी लैब से नहीं आया है। इस वायरस को लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही हैं। पिछले दिनों चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर से फोन पर बात की और उन्हें कोरोना वायरस से लड़ने में हर संभव मदद की पेशकश की। चीन ने हर दिन भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों पर चिंता जताई और कहा कि चीन के अनुभव से भारत सबक सीख सकता है। चीन के विदेश मंत्री ने भी माना कि दुनिया की नज़र भारत और चीन पर इसलिए है क्योंकि दोनों की आबादी एक अरब से भी ज़्यादा है।
ऐसे में उनका तर्क है कि दोनों देशों को मिलकर इस वायरस से लड़ना होगा। जयशंकर ने भी कोरोना पर काबू पाने की चीन की कोशिशों की सराहना की और कहा कि वो चीन की मदद की पेशकश के लिए उसका धन्यवाद देते हैं। चीन में जब कोरोना वायरस का संक्रमण अपने चरम पर था और वुहान में हर दिन बड़ी संख्या में लोग संक्रमित हो रहे थे, तब चीन ने सिर्फ 10 दिनों में मेकशिफ्ट अस्पताल बनाकर पूरी दुनिया को ये बता दिया कि वो कोरोना को कितनी गंभीरता से ले रहा है। चीन की कई कंपनियों ने पेशकश की है कि वो मेकशिफ्ट अस्पताल बनाने में भारत समेत अन्य एशियाई देशों की मदद भी कर सकते हैं। चीन की दरियादिली कहें या इसे अपने किए को छुपाने का कोई तरीका कहें, ये भी बात सामने आ रही है कि चीन ने इस वायरस का वैक्सीन तैयार कर लिया है और अब चीन में इस वायरस के मामले सामने नहीं आ रहे हैं। पिछले कई दिनों से मौत के भी कुछ आंकड़े सामने नहीं आए हैं और संक्रमितों की संख्या भी सामने नहीं आ रही है। इसको देखकर यही कहा जा रहा है कि चीन ने ये वायरस अपनी लैब में तैयार किया और फिर इसे फैला दिया और अब चीन इसका एंटीडोट भी तैयार कर चुका है, इसका वैक्सीन तैयार कर चुका है, जिसे अब वो बाकी देशों को महंगे तौर पर बेचने को तैयार है और ये चीन करेगा देशों की मदद करने के नाम पर। लेकिन ये बात कहाँ तक सही है इसका कोई पता नहीं लग पाया है, लेकिन तमाम जगह ये बातें कही जा रही है कि ये चीन का कोई बायोलॉजिकल वेपन है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.